गाइस आज के समय में जो है ना iPhone जो मोबाइल फ़ोन है, iPhone हर किसी के हाथ में देखने को मिल जाता है, चाहे वो कितना भी महंगा फ़ोन क्यों ना हो। हर एक लड़का जो है उसके पास चाहे पैसा हो या ना हो, उसके हाथ में आपको iPhone देखने को ज़रूर मिलेगा। लेकिन गाइस iPhone जो है पहले आपको बड़े-बड़े लोगों या सेलिब्रिटी के हाथ में ही देखने को मिलता था। उससे क्या है, उसका जो ब्रांड वैल्यू था वो बना हुआ था। लेकिन गाइस आजकल जो है हर किसी लड़के, चाहे वो लफंगा हो, पैसा कमाता हो या ना कमाता हो, उसके पास पैसा हो या ना हो, लेकिन गाइस वो iPhone कहीं ना कहीं से एडजस्ट या ख़रीद ही लेता है, चाहे वो सेकेंड हैंड iPhone हो या चोर बाज़ार का iPhone हो। इससे क्या है गाइस, iPhone का जो ब्रांड वैल्यू है वो जो है अब मतलब कि हर किसी के हाथ में दिखने लगेगा, तो वो जो उसका ब्रांड वैल्यू है वो घट जाएगा और वो जो एक फ़ोन है कॉमन होते जाएगा और कॉमन होने के कारण उसका जो ब्रांड वैल्यू है वो ऑटोमेटिक घट ही जाएगा। और गाइस ये आज मैं आप सभी से इसलिए बता रहा हूँ कि गाइस कुछ समय पहले जो के टी एम ड्यूक, जो कि रेसिंग बाइक है, बहुत ही शानदार बाइक है, उसका ब्रांड वैल्यू किस तरीके से इंडिया में घटा था, क्या किस तरीके से वो जो उसका जो ब्रांड वैल्यू था वो कम हुआ था इंडिया में, वो आप सभी ने देखा। हर एक लड़का चाहे उसके पास पैसा हो या ना हो, वो के टी एम ड्यूक लेके इधर से उधर लफंगाबाजी करता था, जिससे कि उसका ब्रांड वैल्यू घटता गया। उसके बाद गाइज आपने टिकटॉक का हाल देखा, जिसके कारण टिकटॉक का भी बहुत ही बुरा हाल हुआ और के टी एम बाइक एक chapri बाइक बनकर रह गया और टिकटॉक भी। गाइज सेम वैसा ही हाल हो सकता है कि iPhone का भी हो जाए। तो iPhone वाले स्टीव जॉब्स को ये बहुत ही ध्यान देना चाहिए कि इसका ब्रांड वैल्यू जो वो बना रहा है। गाइस इसका ब्रांड वैल्यू बना रहने के लिए स्टीव जॉब क्या करते हैं वो अब उनके ऊपर है, क्योंकि गाइज आजकल iPhone जो है हर किसी के हाथ में देखने को मिल जाता है और ये धीरे धीरे कॉमन होता जा रहा है। आपका क्या राय है कमेंट करके हमें ज़रूर बता देना। और गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। धन्यवाद।